नमस्कार, Bharat Tak में आपका स्वागत है। हमारे साथ कमर आगा जी मौजूद हैं, जो कि अंतर्राष्ट्रीय मामलों में एक्सपर्ट हैं। आज उनसे हमारा सवाल है, क्या पाकिस्तान में चुनाव जीतने के लिए मोदी नाम का सहारा लिया जा रहा है? अभी तहरीक इंसाफ पार्टी के नेता इमरान खान जिन्होंने अभी कहा कि नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी की वजह से Hindustan और पाकिस्तान के रिलेशनशिप ठीक नहीं हो पा रहे हैं, रिश्ते अच्छे नहीं हो पा रहे हैं। तो आपको लगता है उनका ये कहना सही है?
नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। हम सब जानते हैं, सारी दुनिया जानती है कि रिश्ते ना ठीक होने के कारण केवल आतंकवाद है। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी रिपीटेडली कहा कि दहशत और बातचीत, यानी आतंक और बातचीत साथ नहीं चलेगा। अगर आप आतंकवाद पे लगाम लगाइए, रोक लगाइए और बातचीत फ़ौरन भारत करने पे। भारत हमेशा बातचीत के पक्ष में रहा है। ये पाकिस्तान ने हमेशा इसको सैबोटाज किया है। और जिस तरीके से कई बार कोशिश की मोदी जी ने स्वयं बातचीत करने के लिए, ऊफा हो या पेरिस हो या फिर वो स्वयं लाहौर भी गए, नवाज़ शरीफ साहब को भी Hindustan बुलाया उन्हीं ने पहले ही दिन, जिस दिन उन्हीं ने उनका शपथ गृह समा था, समारोह था, उसमें वो आए और बहुत उम्मीदें थीं उनको कि शायद बातचीत का दौर शुरू होगा, लेकिन पाकिस्तान की सेना ने नवाज़ शरीफ को बातचीत नहीं करने दी, वरना मैं समझता हूँ कि दोनों ही चाहते थे अच्छे।
उस दौरान तो नवाज शरीफ को काफ़ी देर में उन, उन्होंने अपनी अनुमति दी थी Hindustan में आने के लिए, क्योंकि उनको ऐसा कहा जा रहा है कि आर्मी से परमिशन लेनी थी।
हाँ, उन्हीं ने उनको परमिशन नहीं मिली थी, हाँ। वो बगैर परमिशन के आए थे और इसके ऊपर उनका काफ़ी क्रिटिसिज्म हुआ था। नवाज़ शरीफ को सत्ता से हटाने का एक कारण ये भी था कि वो भारत से अच्छे संबंध बनाना चाहते थे और दूसरी तरफ ये भी था कि वो ये भी चाहते थे कि सेना जो है वो पॉलिटिकल रोल उसका नहीं होना चाहिए और जितने इम्पोर्टेंट डिसीजंस हैं वो इलेक्टेड गवर्नमेंट ही उनको लेनी चाहिए, सारे स्ट्रेटेजिक डिसीजंस। ये कारण था। तो इंडिया एक कारण बना उनको हटाने के लिए। मैं समझता हूँ इमरान खान क्या ये स्टेटमेंट बहुत ही इमेच्योर है, नॉन पॉलिटिकल है। पाकिस्तान की भी आम जनता जानती है इस बात को कि मोदी जी ने काफ़ी कोशिश की थी संबंध अच्छे बनाने के
कहा यह भी जा रहा है कि सर इमरान खान मोदी जिस तरह से कैंपेनिंग करते हैं Hindustan में, ठीक उसी तरह इमरान खान भी अपनी कैंपेनिंग कर रहे हैं पाकिस्तान चुनाव में।
लिए। देखिए, ये जो उनके मोदी जी की जो कंपेन का स्टाइल है ये बहुत अट्रैक्टिव है और उनके स्लोगन बहुत अट्रैक्टिव हैं। दो चीज़ें हैं वो, एक तरफ तो जो उनका स्टाइल है, जिस तरीके से वो कंपेन करते हैं, अपने को आम जनता से कनेक्ट करना, उससे मिलना, रैली तोड़ के चले जाना, अपने उतर के आम जनता के साथ मिलना, फिर उसके अलावा ये है कि अपनी वो पब्लिक में आना, बाकायदा वो निकालते हैं अपना जुलूस में आना, ट्रक पे बैठ के, तो उससे एक उनका कनेक्ट बन जाता है आम जनता से। ये मॉडल साउथ एशिया में क्या बल्कि दूसरी जगह पे। दूसरी बात ये कि उनका जो प्रचार है जिसके अंदर वो डेवलपमेंट की बात करते हैं, ये बड़ा अट्रैक्टिव लगता है। ये आज की जो जनरेशन है, चाहे इंडिया हो या पाकिस्तान हो या बांग्लादेश हो या दूसरे देश हो, उन सब में डेवलपमेंट एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है। और पाकिस्तान में तो और ज़्यादा, क्योंकि उनके यहाँ तो बिल्कुल डेवलपमेंट, हमारे यहाँ तो बात होती है कि हमें और ज़्यादा डेवलप करना है, उनके यहाँ तो अभी पहले स्टेज पे हैं करने की बात करते हैं। तो ये एक मॉडल है जो बहुत सक्सेसफुल है और इसको बहुत से देशों में किया जा रहा है अप्लाई। इसी तरह से कंपेनिंग का एक तरीका है और पाकिस्तान में भी पॉलिटिकल पार्टीज़।
पाकिस्तान में आतंकवादी से नेता बनने की कोशिश कर रहा हाफिज सईद, अभी एक रैली के दौरान हाफिज सईद ने कहा कि जो है Hindustan यानी कि नरेंद्र मोदी पाकिस्तान का पानी रोक रहे हैं और पाकिस्तान को वो सूखा कर देना चाहते हैं।
ये बेबुनियाद बातें हैं, इनका कोई कहीं हकीकत से कोई रिश्ता नहीं है। कोई पानी भारत ने अभी तक नहीं बंद किया है और इंडस वाटर ट्रीटी के हिसाब से 20 परसेंट से भी ज़्यादा भारत पानी का इस्तेमाल कर सकता है। जो पानी उसको ट्रीटी में मिला है वो पानी तक का तो इस्तेमाल हो नहीं रहा है। उसके लिए अब डैम बनाने की बातचीत हो रही है और ये इस तरह। दूसरी बात ये भी है कि इस समय पानी की बहुत कमी है पूरी दुनिया में, ग्लेशियर सूख रहे हैं, बरसात उतनी हो नहीं रही जितनी पहले होती थी। जमुना जी दिल्ली के अंदर पानी भरा रहता था साल भर जमुना जी में, अब वो साल में आठ दस महीने तो सूखी, दस महीने में तो पानी ही नहीं रहता यहाँ पे।
तो इसका मतलब यही है सर कि जो है हाफिज सईद पाकिस्तान के लोगों को भड़का के वोट इकट्ठा करना चाहता है।
और वो बिल्कुल भड़का रहा है, इंडिया के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहा है, नफ़रत फैलाने की कोशिश कर रहा है। इनका हाफिज़ सईद का हमेशा से ये काम रहा है कि भारत के ख़िलाफ़ नफ़रत, भारत के धर्म के ख़िलाफ़, हिंदू धर्म के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाना, ये इनका प्राइमरी रोल रहा है, हमेशा से ये करते रहे हैं और इसी को करते आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इन बहुत ज़्यादा सपोर्ट होगी, इसलिए कि पाकिस्तान में जो लोगों ने जिस तरह नवाज़ शरीफ पिछली दफ़े इलेक्शन जीते, उनका एक प्लान ये भी था कि हम भारत से अच्छे संबंध करेंगे और डेवलपमेंट की बात की थी, उसी पे उनको वोट मिला था। इन बातों से वोट नहीं मिलेगा, लेकिन पाकिस्तान का इलेक्शन पहले ही से ही फिक्स्ड है, रिग्ड है, वो लोगों का सिलेक्शन हो रहा है, इलेक्शन नहीं हो रहा मेरे हिसाब से।